ओम सिरी गनेशाय नम दोस्तो एश्ट्रू समाधान यूट्यूग चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज इकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 24 जून शनीवार के रासी फल्क के पारे में कि हादिन में स्रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सस्क्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नेनी वीडियो पहुंच सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए सनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज प्रकरती आपका भरपूर साथ दे रही हैं कोई लाबदायक और महत्पपूर सवाचार मिलने से आप स्वैम को आत्मबल और भावनात्मक रूप से बहुत अधिक शशक्त महसूस करेंगे रुके उए काम को पूरा करने के लिए आप पूरी महनत लगा दो आज का दिन आपके लिए बहुती लाबदायक दिन शाबित होने वाला है आज कोई महत्पपूर समाचार आपको अवश्य मिलेगा आर्थिक समस्य हल होंगी रुके उए किसी जमीन जायजाद सम्मंदित कारों में आपको सफलता मिलने के आज योग बन रहे हैं किसी पुराने मित्र से मुलाकात होने से मन बहुती प्रसन रहेगा आज सुक्षिवदाओं जैसी चीजों को खरीदारी में समय व्यत्तित होगा अपनी प्रतिबां और चमताओं को समझें इससे आपके व्यत्तित में और अधिक निखार आ जाएगा तथा समाज में आपकी छवी भी निखरेगी आज का दिन व्यस्तता पूर्ण रहेगा काम का बहुत अधिक बोज रहेगा परंतु सफलता मिलने से ठकान हावी नहीं होगी और उत्सा आपका बना हुआ रहेगा घर में महमानों के आगमन से मौज मस्ती में भी समय व्यत्तित होगा अपनी योजनाओं को सफल बनाने का आज का दिन बहुती उत्तम है काफी लंबे समय से चली आ रही किसी परिशानी से आज आपको मुक्ती मिलेगी जिससे आप आज खुद को तनाव मुक्त महसूस करेंगे और आर्थिक मामलों में भी ठोस और महत्वपून निर्णे लाबदायक साबित होंगे दोस्तों समय की चाल आपके पक्ष में हैं इसका आप आज भरपूर उप्योग करें आपकी भैतर कार्य प्रणाली की वज़े से आप लोगों के शमक्ष प्रशंसा का पात्र रहेंगे परंतु कोई भी काम अधवा योजना की पहले रूप रे का अवश्य बना लें आपके लिए बहुत यच्छ रहेगा दोस्तो अने को प्रिकार की सफलता हैं आज आपको अवश्य प्राप्त होने वाली हैं दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो अपने क्रोध वे जल्दवादी जैसे स्ववबाव पर आप नियंतन रखें किसी संबंदी या पडोसी के साथ वाद विवाद जैसी इस्तिती उत्पन हो सकती है बहतर होगा कि अपने काम पर आप ध्यान दें दूसरों की फिजूल बातों को नजर अंदाज करें मन में कुछ अनहुनी होनी जैसी आसंका होने का आज भे रहेगा अपने शोयबाव पर नियंतन रखें क्योंकि कभी-कभी आपके क्रोध पूर्ण वानी दूसरों को आहत कर देती है साथी संबंदों में भी कटूता आ सकती है दोस्तों आयके संसादनों में कमी रहेगी परंतु खर्चे वर करार रहेंगे इसलिए अपने बजट के अनुशारी खर्च करें कुछ ऐस्वस्तता महसूस करेंगे लेकिन आपका कॉन्फिडेंस आपको एक्टिव बनाकर रखना होगा दोस्तों साथी साथ दूसरों की वज़े से किसी प्रकार की धन हानी भी हो सकती है चचेरे भाई भेनों से अपने संबंदों को खराब ना होने दें इससे अकारण ही तनाव उत्पन हो सकता है कुछ प्रतिदूंदी जलन की भावना के कारण आपके लिए कुछ नकार अत्मक वातावरन उत्पन कर सकते हैं और किसी बात को लेकर कहा सुनी भी हो सकती है परन्तु जरासी सावधानी आपको परेसानियों से मुक्त रखेगी घर के बड़े बुजर्गों की अवहेलना बिलकुल ना करें कभी कभी लापरवाही और आलस की वज़े से आपके बंतिक कारों में रुकावट आ सकती है साथ ही अपने विचारों में भी लचीलापन रखें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेनी वाली है दोस्तो विवाहित जीवन में समान जश रहेगा मनोरंजन संबंदी कारों में समय व्यतित होने से परिवार में हास परिहास वे खुसी का माहुल रहेगा परिवारिक वातावरन आज सुखद बना हुआ रहेगा प्रेम संबंदों में भी प्रगड ताएगी रोमांटिक माहुल रहेगा निकट संबंदियों के यहां डिनर पर जाने का भी प्रोग्राम आप बना सकते हैं काफी समय बाद घर से निकलना वे लोगों से मिलना जुलना खुसी और इस्फूर्ती प्रदान करेगा परिवारिक वातावरन खुसनुमा रहेगा घर के सभी सदसें एक दूसरे के साथ समय व्यतित करेंगे बाहरी संबंदों से सावधान रहें इनसे मान हानी होनी की भी संभाव ना है परिवार के व्यक्ती आप से कुछ नाराजगी व्यक्त करेंगे क्योंकि काम की व्यस्तता के कारण आप परिवार को समय नहीं दे पा रहे हैं इसलिए उनके लिए भी कुछ समय आप अवश्य निकारें विवाहित संबंदों में कुछ समय से चल रहे तनाव को साथ बैठ कर सुल जाने में सफलता मिलेगी और घर का वातावरन पुन्हें शुकद और मधूर हो जाएगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब का वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैवसाय में प्रोडेक्शन संबंदित कारों में कमी आने से तनाव रह सकता है परन्तु आपकी पेमेंट आने से आर्थिक इस्तिती मजबूत रहेगी इसलिए फिक्र करने की आवश्यक्ता नहीं है किसी उच्छ अधिकारी का शयोग आपके कारों में मन मुताविक सफलता प्रदान करेगा साथ ही कोई बड़ा ओडर भी मिलने की भी आज संभावना है सरकारी, शेवारत, व्यक्तियों के उपर काम का अधिक बोज आज पढ़ सकता है कारे छित्र में कोई भी निर्णे अकेले ना लें बलकि टीम वर्क बना कर काम करें इससे व्यवस्ता उत्तम बनी रहेगी आर्थिक मामलों पर किसी पर अधिक भरोसा ना करें और ना ही किसी प्रकार का समझोता करें दोस्तों व्यवसाय छित्र में आपको अपनी मेहनत के अनुरूप बहतर पैणाम हासिल होंगे आज आपके भाग्य का आपको अधिक शयोग प्राप्त होगा नोकरी पेशा व्यक्टी किशी सरकारी मामलों में फस सकते हैं सावधान रहें व्यवसाय के परिस्तितियां आज अनुकूल बनी रहेंगी अपना पूरा ध्यान बिजनिस पर केंदरित करें किसी बड़े अनुबंद के मिलने की आज संभव ना है व्यवसायक गतिविदियों संबंदित योजनाएं किसी भी बहारी व्यक्ती से आप शेयर ना करें कोई इसका अनुचित उप्योग कर सकता है और ओर्डर संबंदित सभी कारों में पक्के बिलका आप उप्योग करें दोस्तो नौकरी करने वाले जातकों के लिए आज का दिन बहुती लाबदाएक दिन रहने वाला है दोस्तो नौकरी से संबंदित आज आपको बहुती अच्छी खुसकबरी आवस से प्राप्त होंगी जिससे आपको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो गैस और ऐसे डिटी से आज परिसानी रहेगी खान पान में सैयम रखें वेवस्तित दिंचरिया रखने की आज आवस शक्ता है स्वास्त मौसम के बदलाव की वज़े से ठकान अनुबब और कमजोरी महसूस होगी अपना इम्यून सिस्टम स्टॉंग रखें जिया दोस्तो अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश वपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद भगवान शनिदेव का इसमरन करते हुए बहुती सच्चे मन से काले कुत्ते काली गाय को रोटी और काली चड़िया को दाना डाले या दोस्ते ऐसा करने से भगवान शनिदेव बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में रुकावटे चल रही हैं समस्त रुकावटों का अंत करेंगे जो भी आपके जीवन की परिशानिया हैं उन सभी परिशानियों का अंत करेंगे और आपको जल्द ही सुख फलो की प्राप्ती होंगी और आपके सभी कार्रे बहुत याशा नी से भगवाण शनीदेव के असिरवाद से बनते चले जाएंगे दोस्तों भगवाण शनीदेव का असिरवाद आपको प्राप्त हूँ सच्च दिल से कमेंट स्बोक्स में जैशनी देव ववस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद